Hello everyone, welcome back to inside home vlogs. तो आज सुबह मैंने बनाया था पोहा, तो मैंने सोचा मैं अपना वर्जन यानी कि जिस तरीके से मैं पोहा बनाती हूँ आज सभी के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने सरसों के तेल में मूंगफली के दाने अच्छे से फ्राई कर लिए, यानी कि क्रंची होने तक उनको अच्छे से फ्राई करना है। फिर इसके बाद इसमें मैंने डाला है मटर। आजकल मटर का सीज़न है तो बहुत अच्छा लगता है पोहा में मटर। अगर आप नहीं डालते तो एक बार डाल के देखिए, बहुत अच्छा लगता है स्वाद इसका। तो मटर सारी चटक गई, यानी कि लगभग पक गई। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं कटे हुए प्याज, और सारी तैयारी मैंने पहले से करके रखी हुई थी। तो यहाँ पे प्याज, ये थोड़ा सा ही प्याज मैंने लिया था, आधा प्याज था, तो इसको मैंने काट के डाल दिया। और अभी इन तीनों को अभी और अच्छे से थोड़ा सा पकाना है और प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए इतना हमें पकाना है। और यहाँ पे मैं डालूँगी एक हरी मिर्च। तो मिर्च को मैंने रफली काट के डाल दिया है और मुझे बहुत स्पाइसी नहीं बनाना है, बस स्वाद के लिए थोड़ा सा मैंने एक हरी मिर्च डाल दी है। बाकी लाल मिर्च का पाउडर वो मैं नहीं यूज करूँगी। तो यहाँ पे देखिए ये प्याज अच्छे से भुन गए हैं, तीनों चीज़ें पक गई। अभी यहाँ पे बहुत हल्के फुल्के मसाले जाएंगे, यानी कि बस मतलब पोहा थोड़ा सा पीला हो जाए इसलिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक डाल दिया है और डाला हुआ है थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा ही धनिया पाउडर। बस इतना ही मसाला इसमें और कुछ नहीं डालना है। और अभी मसाले को अच्छे से इसमें मिक्स करके पका देना है और इसके बाद चला जाएगा हमारा पोहा। तो पोहा थोड़ा सा ज़्यादा हो गया आज मुझे भिगोने में, तो कोई नहीं, ख़त्म हो जाएगा। पोहा तो खाने में अच्छा ही लगता है, तो हेल्दी भी होता है, बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। जब भी सुबह मुझे जल्दी होती है और नाश्ता जल्दी बनाना होता है तो मैं फटाफट से पोहा ही बनाती हूँ, क्योंकि इसकी प्रिपरेशन करना भी आसान रहता है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है और हेल्दी भी होता है, तो हर तरीके से ये बेहतर होता है। तो इसलिए मैं सुबह पोहा बना लेती हूँ जब मुझे जल्दी होती है नाश्ते की। तो आज मैंने पोहा ही बनाया हुआ था और बहुत स्वादिष्ट पोहा बना हुआ था। इस तरीके से बनाओ तो देखने में भी बहुत कलरफुल लगता है और खाने में भी बहुत स्वाद लगता है। तो ये लगभग डन हो गया है। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और इसके बाद इसमें बस दो चीज़ें और डालनी हैं। एक तो यहाँ पे डालना है नींबू का रस, और ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं, आप पसंद करते हैं तो डालिए, अदरवाइज़ नहीं। और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया डाल दिया है। तो अभी हमारा पोहा बिल्कुल डन हो चुका है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और धनिया और नींबू के रस को अच्छे से ये सारा मिक्स कर दूँगी। और अभी इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ खाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। चाय भी हमारी बन गई है, तो हमारा नाश्ता बिल्कुल रेडी हो गया है।
तो नाश्ता करने के बाद देखिए किचन कितना ज़्यादा मैस हो जाता है। कुछ भी ब्रेकफास्ट या किचन में कुछ भी काम करो तो किचन तो बिखर जाता ही है। और ये देखिए मुझे क्या क्या करना पड़ता है <laughs> वीडियो शूट करने के लिए। तो यहाँ पे वीडियो क्लियर नहीं बनती है, इधर से लाइट आती थी तो मैंने यहाँ पे पर्दा लगवा दिया है टेम्परेरी ऐसे ही, ताकि अच्छे से वीडियो की क्लियरिटी आए। इधर से इतना उजाला आता था कि फोकस नहीं हो पाता था। तो चलिए अभी मैं किचन जो भी बिखरा हुआ है उसको समेट लेती हूँ, यानी कि सारी चीज़ें उठा लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने लंच की प्रिपरेशन भी करके रखी हुई है। और यहाँ पे देखिए आज मैं किचन को अच्छे से साफ़ भी करूँगी, यानी कि इधर जितनी भी बोतलें वगैरह रखी हैं ये सारी मैं हटा के ऊपर रख दूँगी। अब हमें इनकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने और लगवा लिया है, तो इसलिए अभी पानी भर के रखने की ज़रूरत नहीं है। तो किचन क्लीन करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता है जो भी स्लैब पे जितना भी सामान, यानी कि काउंटर टॉप पे जितना भी सामान फैला है, बिखरा है, एक्स्ट्रा सामान जो भी, सारी चीज़ें बिल्कुल हटा लीजिए। इसके बाद आप अच्छे से क्लीन कर पाते हैं। तो मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ, किचन कितना भी मैस हो पहले मैं डिब्बे वगैरह होते हैं तो उनको पोंछ के रख देती हूँ। तो यहाँ पे मुझे बोतलों का पानी हटाना है, तो एक दो बोतलों का पानी मैंने बाहर फेंका, फिर उसके बाद मुझे याद आया कि बहुत पानी है, इसको मैं बकेट में डाल लेती हूँ। तो सारी बोतलें मैंने खाली कर ली हैं और अभी इनको मैं यहाँ ऊपर वाले कैबिनेट में रख दूँगी। ऊपर काफ़ी जगह खाली है तो इसलिए मैंने यहाँ पे रख लिया है। और स्टैंड से आज मुझे बर्तन भी हटाने हैं, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा बर्तन हो जाते हैं और ये डेली हो जाते हैं। तो जैसे ही पानी निकल जाता है तो मैं यहाँ से बर्तन नीचे रख देती हूँ, जो भी मेरे कैबिनेट्स हैं वहाँ पे। तो कुछ बहुत बर्तन यहाँ पे ऐसे भी हैं जो कि अभी यूज में नहीं आ रहे हैं, तो वो भी मैं हटा दूँगी, क्योंकि जब भी एक्स्ट्रा बर्तन होते हैं तो बहुत परेशानी होती है काम करने में। तो यहाँ पे देखिए इधर बर्तन और बॉटलें उधर का सारा मैंने साफ़ कर दिया है। अभी बचा हुआ है मेरे गैस का जो भी सामान था, तो यहाँ पे थोड़ा सा पोहा बच गया था, तो इसको हम बाद में ख़त्म कर लेंगे। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको टिफ़िन में डाल के रख लूँगी। तो सुबह मैं जो भी नाश्ते में बनाती हूँ, जैसे सब्ज़ी पराठा या कुछ भी बनाया है, तो सब्ज़ी वगैरह जो बचती है उसको मैं इस तरह के टिफ़िन में डाल के रख देती हूँ। इससे किचन बहुत साफ़ रहता है। अगर आप उसी बर्तन में खाना जो बचता है उसको छोड़ दो ना, तो वो बहुत कितना भी साफ़ कर लो बहुत गंदा दिखता है। तो मैं हमेशा इसे साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ पे कल जो पूजा थी हमारे यहाँ, तो उसका जो सारी चीज़ें आई हुई थी, रामदाना के लड्डू, तिल के लड्डू और लाई के, ये सारी चीज़ें लगती हैं, तो वो सभी ऐसे ही रखी हुई हैं थोड़ी थोड़ी अलग अलग जगहों पे। तो उनको मैंने एक पॉलीथीन में करके रख दिया है, बाद में इनको किसी बड़े से डिब्बे में डाल के रख दूँगी। और ये प्रसाद का है तो इसको मैं अलग रखूँगी, इसमें मिक्स नहीं कर रही हूँ।
इसको हम अलग से खाएँगे और अथर्व आ गया लेने के लिए तो उसको मैंने दे दिया खाने को। और चलिए अभी इधर का तो हो गया है तो अभी गैस को साफ़ कर लेते हैं। और जब भी नाश्ता वगैरह बनाने के बाद इस तरह से क्लीन कर दो, फिर बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट टाइम जब हमें काम करना होता है तो फिर किचन हमें क्लीन मिलता है। तो आज तो मैंने नाश्ते में सिर्फ पोहा और चाय ही बनाई थी तो मेरा किचन इतना भी नहीं बिखरा था। जैसे सब्ज़ी वगैरह बनाओ या कुछ और चीज़ें होती हैं तो बहुत ज़्यादा किचन बिखर जाता ही है, सबके साथ ही ऐसा होता है। तो सुबह इतनी एनर्जी तो होती है कि एक बार अच्छे से ब्रेकफास्ट के बाद किचन को अच्छे से क्लीन कर लिया जाए। और देखिए अभी जो भी बर्तन है, नाश्ते वगैरह की जो भी चीज़ें हैं, वो मैं धुल लेती हूँ तो आज ज़्यादा बर्तन इकट्ठे नहीं हुए हैं। और अभी मैं फिर से रूटीन में अपने काम करने लगी हूँ, यानी कि जो नाश्ते के बर्तन हैं वो मैं पहले ही धुल लेती हूँ नाश्ता करने के बाद, यानी कि ब्रेकफास्ट के बाद ब्रेकफास्ट के बर्तन, सिर्फ लंच के बर्तन अब मैं शाम में धुलती हूँ। और कल मेरा व्रत था तो आज सुबह ही मैं उठकर पहले झाड़ू पोछा करके फिर नहाई हूँ। उसके बाद ही मुझे कुछ खाना था, यानी कि चाय भी नहाने के बाद ही पीनी थी, पूजा करने के बाद। तो इसलिए आज सुबह ही जल्दी मैंने नहा लिया था और अभी उसके बाद ब्रेकफास्ट बनाया है, ये सारी चीज़ें। और आज ना रात से ही बारिश लगी हुई है, मुझे लग रहा शायद एक बजे के आसपास से, एक दो बजे के अराउंड से बारिश हो रही है और बहुत तेज़ बहुत तेज़ हवाएँ चल रही हैं, बहुत ठंड हो गई है फिर से। बारिश इतनी हुई है, बिल्कुल धूप नहीं निकली है तो फिर से दिक्कत हो रही है अभी। और जब भी बारिश होती है ना तो बहुत दिक्कत हो जाती है, वैसे ही धूप नहीं आती तो कपड़े वपड़े नहीं सूखते हैं। और आजकल फिर से बारिश लग गई है, ऐसा लग रहा है कल भी मौसम ख़राब ही रहेगा, तो देखते हैं क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे सब कुछ बिल्कुल क्लीन हो गया है और बहुत अच्छा लग रहा है, किचन बिल्कुल क्लीन हो गया है। और इधर से मैंने सामान भी हटा दिया तो बहुत अच्छा क्लीन हो गया है। और आज मुझे ये टैप्स क्लीन करने हैं, इसमें ना थोड़ी सी जंग सी आ गई थी यहाँ पे, आ, पता नहीं क्यों ऐसा पानी खा रहा है इस वजह से। तो इसको मैं थोड़ा सा देखती हूँ, कोशिश करती हूँ छुटाने की, शायद ही साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे टैप्स मैं अक्सर क्लीन करती रहती हूँ डेली, पर आज थोड़ा सा डीप क्लीन कर देती हूँ। तो थोड़ी बहुत चीज़ें रेगुलर अगर आप साफ़ करते रहो तो कभी भी बहुत डीप क्लीनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें साफ़ करते जाओ तो अच्छे से सब चीज़ें साफ़ और ऑर्गेनाइज रहती हैं।
और क्लीनिंग कभी भी एक दिन में या एक साथ पूरे घर की हो ही नहीं सकती है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें डेली हमें क्लीन कर लेनी चाहिए ताकि कभी ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा चीज़ें बिखर जाएँ या मैस हो जाएँ। तो इसी तरह से घर भी साफ़ और सुंदर दिखता है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो में नेक्स्ट व्लॉग में एक नए दिन के साथ, नई शुरुआत के साथ। तब तक आप सभी लोग अपना बेहद ख्याल रखिए। तो देखिए, किचन बिल्कुल क्लीन हो गया है और वीडियो को अभी यहीं पर एंड करती हूँ।